दोस्तों, आपने ये ड्रामा देखा, एक न्यूज़ आई थी कल कि स्टडी वीज़ा के बारे में सरकार कह रही है कि आप घर बैठो, कनाडा मत आओ, ऑनलाइन पढ़ाई करो, स्टडी वीज़ा लो और वहीं से अपना काम करते रहो और उसके बाद अब जितना भी टाइम आप पढ़ाई करोगे तो उसका हम आपको क्रेडिट देंगे कि आपको फ्यूचर वर्क परमिट मिलना है, उससे आपको थोड़ा सा फायदा हो जाएगा। अब चक्कर क्या है सारा, ये क्या है माजरा? Should I talk in English? और एक्चुअली क्या है कि जब भी मैं इंग्लिश में बात करता हूँ ना तो बहुत लोग बोलते हैं इंडिया, स्पेशली इंडिया में, यार अब इंग्लिश क्यों बोलते हो आप? जो कनाडा में रह रहे हैं वो मेरे से बोलते हैं यार English is the language of Canada, why don't you talk in English, we can not understand. लेकिन मैंने ये देखा है कि जब मैं हिंदी में बात करता हूँ तो लोगों को ज़्यादा पसंद आता है और वो कहते हैं हाँ जी अपनापन लग रहा है, कुछ सही बात उनको दिल में टच कर रही है। चलो हिंदी में कंटिन्यू करते हैं। ये student visa ड्रामा है क्या? आप शायद ये फिगर देख रहे हैं स्क्रीन पे भी कि 650,000, छह लाख पचास हजार इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पिछले साल आए थे, करीब करीब इतने आए थे, हर एक साल आते हैं, मतलब ये नंबर बढ़ रहा है धीरे धीरे। और इसमें से करीब जो 50% पॉपुलेशन है, 50% से ज़्यादा हो सकती है, वो इंडिया और चाइना के हैं। तो तीन लाख, साढ़े तीन लाख से ज़्यादा लोग सिर्फ इंडिया चाइना के हैं और इंडिया के इसमें एक तिहाई हैं, करीब करीब सवा दो लाख इंडिया के हैं। और अगर आप समझे कि दो लाख पच्चीस हजार अगर इंडिया के हैं, उसमें से करीब मिनिमम तो एक लाख स्टूडेंट से पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और वो नॉर्थ बेल्ट के हैं। एक lakh student, that's a lot of students. इतने स्टूडेंट्स आ रहे हैं और इतना, इसके बारे में पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था कि खजाने खजाने खाली हो रहे हैं घरों के और सारा पैसा ट्रांसफर होके उड़ के सारा कनाडा को ट्रांसफर, कनाडा, अमेरिका, ये सब कंट्रीज जो इंटरनेशनल स्टूडेंट खींच रहे हैं क्योंकि तीन गुना ज्यादा फीस लेते हैं, इसलिए इनके तो चांदी है, इनके तो मजे ही मजे हैं कि भाई सारे आपके खजाने घर खाली होकर सारा पैसा ट्रांसफर होकर कनाडा में आ रहा है। तो स्टूडेंट्स की वैल्यू बहुत है यहाँ पर, स्टूडेंट्स की वैल्यू इतनी ज्यादा है। और इसमें यार, इसमें एक शायद फिगर भी दिया हुआ है कहीं 21 बिलियन डॉलर का, शायद मेरे ख्याल में दिखाता हूँ, शायद इसमें है कि नहीं, कहीं ना कहीं है 21 बिलियन डॉलर, पता नहीं कहाँ पर है, मैंने पढ़ा था, कहीं ना कहीं है। या here it is in the, uh, in the screen. 21 billion dollar, एक बिलियन डॉलर कितना होता है इंडियन रुपीस का? अगर आप, अगर आप तिरपन का लेके चले रेट, 54 का लेके लेके चले तो 5300 करोड़, 5300 करोड़ का एक बिलियन होता है। मल्टीप्लाई कर ले 21 ना, अगर आप 55300 मल्टीप्लाई बाय 21 उतने हजार करोड़ बनता है। ये पैसे जो है स्टूडेंट्स लेकर आ रहे हैं कनाडा में। यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस यहाँ की जो इंडस्ट्री है वो डिपेंडेंट है हमारे स्टूडेंट्स पे, ये इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के, कि अगर यूनिवर्सिटी को स्टूडेंट्स नहीं मिलेंगे इंटरनेशनल तो हो सकता है कईयों की दुकान बंद हो जाए। कुछ यूनिवर्सिटीज, मैं नाम नहीं लेना चाहता अभी क्योंकि ऐसा ना हो कि मेरे पे कोई बोल दें कि आप मेरे बदनामी कर रहे हो। कुछ यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जो 40 टू 50 परसेंट स्टूडेंट इंटरनेशनल है। अगर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आना बंद हो जाए तो भाई तो उनकी जो तनख्वाह नहीं निकलेगी प्रोफेसरों की और जो खर्चे होते हैं, जो फिक्स एक्सपेंसेस है, वो निकलने वाले नहीं है। तो अब माजरा क्या है? रियलिटी इज़ दिस कि यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस, छोटे कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज, बड़ी university, public university, private university, सारे मिलके मिनिस्टर साहब से गुहार करते हैं, मिनिस्टर साहब इस स्टूडेंटों को आने दो, नहीं तो हमारी रोजी रोटी बंद हो जाएगी, इनको आने दो। अब मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि भाई हमारे यहाँ तो कोरोना वायरस चल रहा है, आएँगे कैसे, फ्लाइट चल नहीं रही है, ब्लॉकेज है, मुंह पे मास्क लगा के घूमना है, और हम नए नए स्टूडेंट्स को ले लेंगे तो स्टूडेंट ये थो, ये थोड़ी कि सिर्फ इंडिया से आएंगे, अमेरिका से भी आएंगे, यूरोप से भी आएंगे, कोरिया से भी आएंगे, चाइना से भी आएंगे, तो वहां तो ऑलरेडी कोरोना वायरस फैल रहा है और हम कोई कोरोना वायरस यहाँ फैल जाएगा तो उससे क्या हो जाएगा, फिर हम तो खेल खत्म हो जाएगा, हमारा इकॉनमी वैसी डाउन है और वैसी और आगे डाउन हो जाएगी। तो अब एक तीर से दो निशाने करने हैं कि हमें स्टूडेंट के का पैसा भी चाहिए है, स्टूडेंट की ट्यूशन मनी जो दे रहे हैं approximately thirty thousand dollars per student per year, वो पैसे भी चाहिए हैं, लेकिन हम चाहते हैं वो आए भी ना यहाँ पर। तो उन्होंने ऐसा एक स्कीम लगाई कि भी ऐसा करते हैं, स्टूडेंटों का पैसा हमें मोड़ना नहीं है, उनको कहो कि ट्यूशन फीस पे करें, एक साल की पे करनी पड़ेगी, वो सारे पैसे शो करने पड़ेंगे, ट्यूशन रिसीट वो ऑफर करेंगे और हम उनको स्टडी वीजा एप्लीकेशन है वो प्रोसेस कर देंगे और उसको कह देंगे भाई साहब आप अप्रूव हो गए, लेकिन अप्रूव हो गए लेकिन आप घर बैठो, student visa अप्रूव हो गया लेकिन आप घर बैठो, वहीं पर पढ़ाई करो, आने की जरूरत नहीं है। इसको हो सकता है कि तीन महीने लग जाएं, छह महीने लग जाएं या ज्यादा भी लग सकते हैं, लेकिन आपका मैंने पैसा रख लिया, कम से कम हमारा खर्चा तो चलेगा। यूनिवर्सिटीज के मेजर प्रोफेसर्स को हमने तनख्वाह देनी है और, और जो खर्चे करने हैं उनका कम से कम रोजी रोटी चलेगी। तो इसलिए हम आपको स्टडी वीजा जो कहते हैं फर्स्ट स्टेज, फर्स्ट स्टेज मतलब फर्स्ट स्टेज, बस चलो जी हो गया, हमने मान लिया स्टूडेंट आप घर बैठे वहीं पर गुड़गांव बैठे या दिल्ली बैठे ना, वहीं पर टिक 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 ऑनलाइन करते जाओ, फिफ्टी परसेंट तक अगर आपका कोर्स वैल्यू है तो हम, हम आपको क्रेडिट दे देंगे। इन फ्यूचर आप जब भी आओगे तो वर्क परमिट ले लेना। और आपका दूसरा है, हमें ये फायदा हो गया कि वो स्टूडेंट यहाँ आते नहीं है, तो एक तीर से दो निशाने जिसको कहते हैं एक पंथ दो काज। तो ये, ये है असली ड्रामा, ये असली स्टोरी है बिहाइंड द सीन्स, इसलिए ये सब उन्होंने करा है। अब मेरे पास दो तीन सवाल हैं, अगर मिनिस्टर साहब अगर सामने आ जाए या कोई नुमाइंदा उनका सामने आ जाए तो मैं उनसे सवाल ये पूछना चाहता हूं। नंबर वन, वर्क परमिट के हवाले से जो आपने कहा कि वर्क परमिट को हम क्वालिफाइंग टाइम आपको देंगे, तो वो वर्क परमिट कब से शुरू होगा? जब मैं एप्लीकेशन स्टडी वीजा की ऑनलाइन डालूंगा उस तारीख से शुरू होगा, या जब फर्स्ट स्टेज अप्रूवल हो जाएगी तब से शुरू होगा, या जब मेरी ऑनलाइन स्टडी शुरू होगी तब से शुरू होगा? इसके बारे में क्लैरिटी नहीं है, कहीं लिखा जरूर है उन्होंने, कि जब आपका अप्रूवल हो जाएगा, लेकिन I am not sure sure they even know कि ये कैसे होगा। तो एक तो सवाल ये है कि वर्क परमिट का क्या क्या चक्कर है। दूसरी बात यह है कि सेकेंड स्टेज अप्रूवल जो वो कह रहे हैं, सेकेंड स्टेज अप्रूवल में जब एक्चुअल स्टडी वीजा इशू करना है कि आप फ्लाइट लेकर यहाँ पर आ जाओगे, उसमें कई कई बातें हैं उसके अंदर पहले होनी है। पुलिस चेक होना है, मेडिकल चेक, इनएडमिसिबिलिटी, अगर किसी मेरे पुराने किसी कंट्री का, ऑस्ट्रेलिया का, अमेरिका का, कहीं का पंगा है, डिपोर्टेशन है, कहीं कोई misrepresentation है, उसके बेस पे अगर मैंने पहले स्टेज पे तो अप्रूव कर दिया आपको, लेकिन इन फ्यूचर अगर बाद में कोई इनएडमिसिबिलिटी पकड़ी गई तो मेरा सेकंड स्टेज अप्रूवल पे नहीं आएगा। तो मैं, मैं फर्स्ट स्टेज अप्रूवल की जो मैंने फीस पे करी है और पढ़ाई में करी है दो तीन महीने छह महीने, उसका क्या होगा, ये बात उन्होंने क्लियर नहीं करी। इसके बारे में अगर किसी के पास जवाब है तो जरूर जवाब दे। तो ये मैं ये मैं पूछना चाहता हूँ। तीसरा सवाल अहम सवाल है जो मैं मिनिस्टर साहब को पूछना चाहता हूँ। ये तो आपने बात कर दी स्टडी वीजा की, जो एक स्पाउस है, जो असली धंधा है spouse visa का, जो हमारे जैसे अगर मेल स्टूडेंट है, उसकी वाइफ है, अगर हम उसका डालते हैं तो उसको वीजा क्यों मिले, क्यों मिलेगा, कैसे मिलेगा या नहीं मिलेगा तो क्यों नहीं मिलेगा, इसके बारे में उन्होंने कुछ बात नहीं करी। असली इसमें जो ड्रॉबैक है वो है spouse visa को फिर भी नहीं मिलेगा जब तक ये ट्रैवल फ्लाइट्स खुलती नहीं है, तो उसका क्या होगा, इसमें उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं करी। तो ये तीन सवाल हैं, अगर उनके पास कोई जवाब है तो दे दें। अगर आप लोगों को कुछ ऐसी कुछ जानकारी है तो जरूर मेरे से आ, मेरे से डिस्कस करें। तो ये मेरे को ड्रामा बताना था, जो रियलिटी क्या है और ये उन्होंने क्यों किया और ये कब तक चलेगा। मैं समझता हूँ कि जहां तक दवाइयों का सवाल है कोरोना वायरस का, ये छह महीने से पहले तो मेरे को नजर नहीं आ रहा कि ये फ्लाइट्स नॉर्मल हो, होंगी और ये चलेंगी। और अगर आपका डिप्लोमा ही है आठ महीने का, let's say कि एक साल का जिसमें आठ आठ महीने की पढ़ाई होती है, तो उसमें आप अगर आप छह महीने यहाँ पढ़ते गए तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि पूरे पूरे आठ महीने ही ना यहाँ पर हो जाए। तो अगर पूरा पूरा डिप्लोमा ही अगर आपको इंडिया बैठे बैठे करना पड़ा तो फिर जो आपका सपना था कि कनाडा जाके हमें घूमना है, कनाडा में बीसी में घूमना है, ओंटारियो में नियाग्रा फॉल्स देखना है, उसका क्या होगा? सारा ही सारा डिप्लोमा एक साल का वहीं हो जाएगा, फिर आपकी क्या वैल्यू होगी? उस ऑनलाइन डिप्लोमा की क्या वैल्यू है? जब जॉब अप्लाई करेंगे उसको आपको एम्प्लॉयर्स कैसे देखेंगे? और आपका जो आप एक्चुअली रियलिटी है कि स्टूडेंट्स को कनाडा जाना है, पढ़ाई करना तो एक बहाना है, पढ़ाई तो वहां भी बैठे बैठे हो सकती है। दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाई नहीं है, पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ाई नहीं है, मुंबई में पढ़ाई नहीं है, अहमदाबाद में पढ़ाई नहीं है, हर जगह पढ़ाई पढ़ाई है। बड़े बड़े आईआईटी आईआईएम खुले हुए हैं, जिसको पढ़ना है, बिजनेस मैनेजमेंट पढ़ना है, वो वहीं बड़े बड़े यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं। लोगों को तो कनाडा की धरती पे पैर रखना है, ये चक्कर है स्टूडेंट का। और अगर हमारा डिप्लोमा ही पूरा एक साल का अगर वहीं बैठे बैठे हो गया तो भाई हम <laughs> इतनी बड़ी फीस देके डिप्लोमा करके हम अचार डालेंगे क्या? कई सवाल हैं इसमें।
ड्रामा सारा सारा बिज़नेस और खेल पैसे का है, इसके हिसाब से उन्होंने एक तीर दो निशाने डाल दिए हैं और आपके सामने है। दोस्तों, अगर आपको मेरी बात कोई बुरा लगे या कुछ है तो ज़रूर कमेंट्स लिखना। बाकी मैं कमेंट्स सारे पढ़ता हूँ, लेकिन सबका जवाब मैं नहीं देता, क्योंकि कुछ कमेंट्स हैं जिनका जवाब देना मैं ज़रूरी नहीं समझता, उनके आंसर पहले कहीं ना कहीं दिए होते हैं। तो लेकिन अगर कोई यूनिक कोई कोई सवाल है, यूनिक सिचुएशन है, तो उसका मैं जवाब अलग से देता हूँ, लेकिन मैं पढ़ता आ, सारे सारे कमेंट्स में पढ़ता हूँ और that's how it is. Thank you very much for your time और uh, uh, फिर देखते हैं आगे क्या तब्दीली होती है। मेरी नज़र इमिग्रेशन कानून पे, इमिग्रेशन की जो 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 प्रोसीजर है, गतिविधियाँ रोज की चलती हैं, उस पर मेरी निगाह रहती है। सुबह उठ के ही पहले मैं रिसर्च करता हूँ कि आज इमिग्रेशन में क्या जलजला आया, क्या शेकअप हुआ, तो उसको मैं जरूर पढ़ता हूँ। Thank you very much. I will talk to you later at some other time.